जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, हमारे चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें। दोस्तों 26 मई को बुध का राशि परिवर्तन हो चुका है। बुध वृषभ राशि से निकलकर मिथुन राशि में प्रवेश कर चुके हैं। ज्योतिष शास्त्र में राशि परिवर्तन को बहुत ही महत्वपूर्ण माना गया है। कोई भी ग्रह जब अपनी राशि बदलता है, गोचर करता है तो ये घटना बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाती है। बुध तीन जून तक मिथुन राशि में ही रहेंगे। बुध के राशि परिवर्तन से कुछ लोगों को शुभ फलों की प्राप्ति होगी। इन लोगों पर इस समय बुध देव मेहरबान रहने वाला है। बुध के मेहरबान होने पर व्यक्ति किसी भी कार्य में असफल नहीं होता है, या फिर यूँ कहिए कि बुध इनके ऊपर खुशियों की बरसात करने वाले हैं। तो आइए जानते हैं कौन सी हैं वो राशियाँ जो बुध के राशि परिवर्तन से माला माल होने वाली हैं। दोस्तों, इनमें पहली राशि है मेष राशि। बुध का राशि परिवर्तन आपके लिए बहुत शुभ साबित होगा। बुध के राशि परिवर्तन के कारण आप हर कार्य में सफल होते जाएँगे, व्यापार में मुनाफा मिलेगा, नौकरी में तरक्की के योग बनेंगे। इस दौरान कई ऐसे लाभ आपको मिलेंगे जिसकी आपने कल्पना भी नहीं की थी। दूसरी राशि है मिथुन राशि। बुध राशि परिवर्तन के दौरान आपके रुके हुए कार्यों को गति देगा। कुछ प्रभावशाली लोगों से आपकी मुलाकात होगी जो आपके लिए बड़े काम के साबित होंगे। नौकरी में प्रमोशन के योग बनेंगे। आपका आत्मविश्वास इस समय बढ़ेगा। तीसरी राशि है वृश्चिक राशि। इस गोचर के दौरान आपको धन लाभ हो सकता है, यात्रा के योग भी बनेंगे, नौकरी में बदलाव होगा और ये बदलाव आपके जीवन में खुशियां लेकर आएगा। और ये समय किसी भी नए काम की शुरुआत करने के लिए बेहद शुभ है। चौथी राशि है धनु राशि। इस समय आपको आर्थिक समस्याओं से छुटकारा मिलेगा। किसी से कर्ज लिया हुआ था तो वो भी खत्म हो जाएगा। संचार कौशल में सुधार आएगा। भाग्योदय का समय आपके लिए कहा जा सकता है। कई जगहों से आपको बड़ा मुनाफा मिलने के योग बन रहे हैं। पांचवी राशि है मकर राशि। इस दौरान आपको अपने कार्यस्थल पर सफलता मिलने के योग बन रहे हैं। जो लोग स्टूडेंट्स हैं, प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, उन्हें सफलता मिलेगी और कई शुभ परिणाम आपको मिलेंगे। प्रेम संबंधों के लिए भी समय बेहद अनुकूल है। अगर आप अपने पेरेंट्स से अपने रिश्ते की बात करना चाहते हैं तो बेझिझक होकर अपने परिवार वालों को अपने रिश्ते के बारे में बता सकते हैं। तो दोस्तों, ये थी वो पांच भाग्यशाली राशियां जो बुध के राशि परिवर्तन से, बुध के गोचर से तीन जून तक मालामाल होने वाली हैं। तो दोस्तों, ऐसी ही और अधिक जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। धन्यवाद।